यहां भी मैंने लिखा है बेटा कि by plus the plus dot dot, जैसे बाय द पोस्ट ऑफिस मोड़ मतलब डाकघर होकर, जैसे कहते हैं ना कि हम लोग डाकघर होकर आते हैं, वे लोग डाकघर होकर जाते हैं। करे कि बाय द विलेजेस मतलब गांवा गाई, ये मैं बताया था, इस पर se ntence भी मैंने बताया था। करे कि बाय द फील्ड्स मतलब खेता खेती। बच्चे पूछते हैं, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि हम लोग खेता खेती आते हैं, हम लोग खेता खेती जाते हैं, सर इसका english क्या होगा? तो अब नियम जान लो बेटा, वर्ड बन गया खुद से बना लो, टेंस के अनुसार सजा लो। ओके, जैसे आप शुड पर भी बना सकते हो कि we should not go to town, we should not go to market, by the fields, by the villages. या अगर कहना चाहते हैं कि गांवा गाई जाना चाहिए, खेता खेती जाना चाहिए, तो बोलिए कि we should go to a school by the fields, we should go to a school by the villages. Okay, आप टेंस के अनुसार सजा सकते हैं। I can go to market by the fields, I can go to market by the villages. ये तो अपने ऊपर निर्भर करता है बेटा कि वर्ड अगर मिल गया तो उसको कैसे se ntence बनाएंगे। ओके, ध्यान दीजिए, यहां पहला se ntence कह रहा है कि गांव वाले डाकघर होकर स्टेशन जाते हैं। आप लोग बोलते होंगे कि हम लोग डीएवी मोड़ होकर स्टेशन जाते हैं, एयरपोर्ट जाते हैं। ये se ntence मैं बना रहा था अभी, ओके, बताया भी था आप लोगों को। अब कहेंगे the villagers go to station by the post office. Okay guys, अगला जो है se ntence कह रहा है कि सपना खेता खेती क्यों जाती है। हो सकता है कि आप क्वेश्चन अराइज कर दे कि जब रास्ता है तो तुम खेता खेती क्यों आते हो, तुम खेता खेती क्यों जाते हो, तुम्हें खेता खेती नहीं जाना चाहिए। तो अभी यही तो मैं बता रहा था कि जब आपको नियम पता चल गया तो टेंस के मुताबिक आप सजा लीजिए। जैसे यहां कह रहा है ना कि टेंस यानी कि सिंपल प्रेजेंट टेंस है, और सिंपल प्रेजेंट टेंस का ये इंट्रोगेटिव se ntence है, यानी कि डब्ल्यू एच क्वेश्चन है। तो कहेंगे कि व्हाई डज सपना गो, मतलब सपना क्यों जाती है, बाय द फील्ड्स मतलब खेता खेती। और गांवा गाई क्यों जाती है, तब क्या कर देते कि why does Sapna go by the villages, by the towns, by the states, by the countries. अब तो सवाल है, क्वेश्चन है, आप कर सकते हैं, कोई अंतर नहीं पड़ता बेटा, नियम पता चल गया, जैसे मन करे वैसे पत-, बताते रहो, बनाते रहो। करे कि हम लोग गांवा गाई आते हैं, we come by the villages, they come by they come by the villages, she comes by the villages, she comes by the villages, she comes by the fields, he comes by the fields, my friend comes by the fields, my friends Go by the fields, by the villages, अब आपके ऊपर निर्भर करता है गाइस, क्योंकि जिस तरह का टेंस होगा उसके अनुसार ये वर्ड जो है काम करना शुरू कर देगा। आपको खुद बनाना है, जब ट्रिक पता चल गया, टेक्निक पता चल गया तो ओके। और मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा बेटा अंत में, क्योंकि क्लास तो खत्म हो गया, अब मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा बेटा कि अगर आपको मेरी पढ़ाने का अंदाज सही लग रहा है, स्टाइल सही लग रहा है, तो आप सबको राय दीजिए कि यूट्यूब पर भटके नहीं, सबको राय दीजिए कि मेरा ऐप पर चलाए, क्योंकि मैं ऐप पर भी बिल्कुल फ्री में पढ़ाता हूँ। आप दो मिनट का टाइम दीजिए, मैं थोड़ा सा ऐप के बारे में बता दूं कि कैसे मैं फ्री में पढ़ाता हूं। ओके गाइस, बेटा मेरे ऐप का नाम है English plus by Sanjeev Siwani. ये ऐप का नाम है। प्ले स्टोर पर जाइए और इसे डाउनलोड कर लीजिए बेटा। जब इसे आप डाउनलोड करेंगे तो यहाँ आपको एक कोर्स मिलेगा जिसका नाम है FAMILY PACK ENGLISH सीखें। ध्यान दीजिएगा बेटा, जब कोर्स का ही नाम है FAMILY PACK ENGLISH सीखें, मतलब आपके फैमिली का हर तरह का english का सॉल्यूशन किया गया है, सिर्फ और सिर्फ लिटरेचर को छोड़कर। क्योंकि हर बोर्ड का लिटरेचर अलग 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 होते हैं, हर क्लास का लिटरेचर अलग अलग होते हैं, grammar सेम होते हैं, तो यहां पर आपको हर चीज मिलेगा सिर्फ और सिर्फ लिटरेचर छोड़कर। ओके, क्या क्या मिलेगा ध्यान दीजिए। जैसे अगर आपके परिवार में कोई KIDS है तो उसको यहां पर spoken सिखाया जाता है, उसको यहां पर grammar सिखाया जाता है। KIDS का आईक्यू कैसे डेवलप करेगा, उसका प्रेजेंस ऑफ माइंड फास्ट कैसे काम करेगा, ये बच्चे को गाइड किया जाता है, ये बच्चों को पढ़ाया जाता है एकदम क्लास के अनुसार, विजुअल। ओके, उसके बाद जो है बच्चों को दिया जाता है टू E-BOOKS। ये रहा KIDS का कोर्स। अब दो नंबर में आइएगा बेटा, तो अब मिलता है आपको एडल्ट spoken. एडल्ट spoken मतलब अगर आपके फैमिली में कोई बड़ा बच्चा है, वो स्टूडेंट हो सकता है, बिजनेसमैन हो सकता है, जॉब होल्डर हो सकता है, या अनपढ़ हो या पढ़ा लिखा हो, english सीखकर विदेश जाना चाहता हो, तो उसके लिए भी कोर्स है। पढ़ा लिखा है उसका अलग है, अगर अनपढ़ है english सीखकर विदेश जाना चाहता है तो उसके लिए कोर्सेज अलग है। मतलब ये बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत बड़ा कोर्स है एडल्ट spoken. तीन नंबर में बेटा आपको मिलता है जनरल grammar and competitive grammar. General grammar मतलब मैट्रिक इंटर ग्रेजुएशन में कोई बच्चा पढ़ता हो, चाहे किसी भी बोर्ड से पढ़ता हो, Bihar board, UP board, Delhi board, Punjab board, Haryana board, CBSE board, किसी भी बोर्ड से पढ़ता है, उसको जनरल grammar पढ़ाई जाती है। अगर कोई कॉम्पिटिटिव की तैयारी करता है आपके फैमिली में, जैसे railway, SSC, banking, NDA, air force, navy, तो उसके लिए यहाँ पर कॉम्पिटिटिव grammar पढ़ाया जाता है। ओके गाइस, और इन सारे कोर्स को कवर करने के लिए चार नंबर में बेटा आपको दिया जाता है फाइव E-BOOKS, मतलब पांच किताबें दी जाती है। और किताबों में कितना दम है मैं अभी दिखाऊंगा, घबराइए नहीं। ओके, ये बुक नंबर वन है बेटा, इसमें लिखा होगा सिक्स इन वन, पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने की जादू है। ये नर्सरी से यूकेजी तक आपके बच्चों को spoken और grammar दोनों सिखाता है। हर सब्जेक्ट को spoken में कन्वर्ट कर दिया गया है, चाहे हिंदी हो, मैथ हो, जीके हो, एसएसटी हो, इसलिए लिखा है सिक्स इन वन। ये पुस्तक नहीं, वाकई अंग्रेजी सिखाने की जादू है। इसको एक बार ओपन करके देखिए, आपका ऐप पर यह अवेलेबल है बुक। ये बुक नंबर टू जो वन से लेकर फाइव तक जो है spoken और grammar दोनों कवर करता है। ओके, ये फाइव से एट तक कवर करता है बुक नंबर थ्री, ये spoken grammar दोनों कवर करता है। ये बुक नंबर फोर, एट से टेन तक grammar spoken दोनों कवर करता है। ये बुक नंबर फाइव, टेन से लेकर ट्वेल्व तक spoken grammar दोनों कवर करता है। और साथ ही साथ इस पर देखिएगा लिखा होगा न्यूज वर्ड्स, न्यूज हेडलाइंस, मतलब आपके बच्चे को ये अखबार भी पढ़ना सिखाता है। अखबार का हेडलाइंस कैसे पढ़ेंगे, उसका अर्थ कैसे निकालेंगे, नीचे का न्यूज जो प्रिंट रहता है उसको कैसे पढ़कर समझेंगे, क्योंकि जो हेडलाइंस होते हैं ना वो बड़ी टफ होते हैं, डिफिकल्ट होते हैं, उसके सारे रूल्स इसमें दिए गए हैं। अगर रूल्स आपको पता चल जाए तो अखबार आप आसानी से पढ़कर समझ सकते हैं। ओके गाइस, अब क्वेश्चन उठता है बेटा कि कोर्स, कोर्स तो बहुत अच्छा है, इसका ड्यूरेशन क्या है और चार्जेस क्या है। तो मैंने पहले ही बताया था कि आप मेरे ऐप पर चले आइए, मैं बिल्कुल फ्री में पढ़ाता हूँ। एक मिनट का टाइम दे दीजिए गाइज, ओके, ताकि मैं आपको बता सकूं कि ड्यूरेशन क्या है और चार्जेस क्या है। याद रखिए गाइज, फॉर वन ईयर, एक साल का जो है ड्यूरेशन है, यानी कि एक साल आप पढ़ेंगे। अगर ऐप लेते हैं तो आप एक साल पढ़ेंगे। ओके, इसका फी है बेटा एक साल का नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया। ये आपको ऑफर पर मिलता है बेटा, अभी ऑफर चल रहा है नौ सौ निन्यानवे में। बट मैं बता रहा था कि मैं बिल्कुल फ्री में पढ़ाता हूँ। तो किसको पढ़ाता हूँ? अपने किसान भाई के बच्चों को, मजदूर भाई के बच्चों को, रिक्शा चलाने वाला, ठेला चलाने वाला, रोड साइड में भूजा बेचने वाला, गोलगप्पे बेचने वाला, फ्रूट्स बेचने वाला, सब्जी बेचने वाला, या मोहल्ले में जो हॉकर्स होते हैं घूम घूम कर जो है फेरी लगाकर कुछ बेचते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं, तो उनके बच्चों को भी एजुकेशन पर जो है फंडामेंटल राइट है। उनके लिए जो है बेटा हमने एक कूपन दे रखा है जिसका नाम है बीपीएल ओनली। जहां लिखा होगा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, उसके जस्ट ऊपर दिया गया होगा ये कूपन। जैसे इसको क्लिक कीजिएगा ये आपका कोर्स हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ निन्यानवे रुपया का, जो गवर्नमेंट का टैक्स है। और सौरव गांगुली इस ऐप का प्रमोशन करते हैं तो सौरव गांगुली का चार्जेस है। ओके गाइज, इसलिए मैं आप लोगों को बोल रहा था कि मैं बिल्कुल फ्री में पढ़ाता हूं, आप मेरे ऐप पर चले आइए। ओके, इतना आसान english पढ़ने के लिए इससे अच्छा कोई प्लेटफॉर्म हो ही नहीं सकता। ओके गाइज, कल हम लोग फिर मिलेंगे, घड़ी इशारा कर रही है, तब तक ले लेना चाहूँगा एक छोटा सा break. Thank you, have nice day.
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.